sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं दीपक मिश्रा आपके सामने morning update लेकर हाजिर हूं और morning update में आज ढेर सारी खबरें हैं, लेकिन जो सबसे पहले शुरुआत करेंगे वो करेंगे इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच हुए दूसरे वनडे मैच की। इस मैच को इंग्लैंड ने जीत लिया, आठ विकेट से जीत दर्ज की और जो तीन मैचों की सीरीज थी उसमें दो जीरो से अजय बढ़त हो गई है अब इंग्लैंड की टीम को, यानी कि इंग्लैंड ने टी ट्वेंटी सीरीज में तो क्लीन स्वीप किया था और अब वो वनडे सीरीज में भी क्लीन स्वीप करने के मुहाने पर खड़ा है, क्योंकि दो मुकाबले जीत लिए हैं और अगले मुकाबले में इंग्लैंड चाहेगा कि उस मैच को जीतकर लगातार दो सीरीज क्लीन स्वीप की जाए। अगर इस मैच के प्रदर्शन की बात करें तो इस मैच में इंग्लैंड के जो स्टार प्लेयर रहे वो रहे सैम करन, जिन्होंने पांच विकेट निकाले, जिसके लिए उन्हें मैन ऑफ द मैच का अवार्ड भी मिला। इसके बाद बात करेंगे टी ट्वेंटी मुकाबले की जो वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका के बीच खेला गया। वेस्ट इंडीज के लिए ये मैच काफी अहम था, क्योंकि अगर वो ये मैच हार जाते तो शायद सीरीज भी हार जाते, क्योंकि पांच मैचों की सीरीज में साउथ अफ्रीका दो एक से आगे था। लेकिन वेस्ट इंडीज ने ये मुकाबला इक्कीस रनों से जीत लिया और अब ये सीरीज दो दो से बराबर हो गई है, यानी कि जो आखिरी मैच होगा वो डिसाइडिंग होगा और बहुत मजा आने वाला है, क्योंकि दोनों ही टीमों ने बड़ा शानदार परफॉर्मेंस किया है इस सीरीज में। ऊपर नीचे सीरीज रही है, कब पहला मुकाबला वेस्ट इंडीज ने जीता, उसके बाद साउथ अफ्रीका ने दो मुकाबले जीते और उसके बाद वेस्ट इंडीज ने चौथा मैच जीत लिया। तो ये हमने आपको इंग्लैंड, श्रीलंका और वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका के बीच जो मैच हुए थे उसका अपडेट दिया। अब बात करेंगे द हंड्रेड टूर्नामेंट की। जी हाँ, द हंड्रेड टूर्नामेंट, इसका इंतजार हर किसी को है, हाइप है बहुत कि जैसे ये टूर्नामेंट शुरू होगा हर कोई देखना चाहता है। लेकिन इसमें जो बड़े खिलाड़ी हिस्सा ले रहे थे दुनिया भर से, हम लगातार देख रहे हैं कि कई खिलाड़ी अपना नाम वापस ले रहे हैं। इसमें अब एक और नाम जो जुड़ गया है वो है केन विलियमसन का और शाहीन अफरीदी का। ये दो खिलाड़ी अब द हंड्रेड टूर्नामेंट में खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे। बर्मिंघम फिनिक्स के लिए ये दोनों खिलाड़ी इस टीम का हिस्सा थे और अब खबर आ रही है कि जो केन विलियमसन है वो इंजरी के वजह से इस टूर्नामेंट में खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे। वहीं जो शाहीन अफरीदी हैं उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट का हवाला देते हुए इस टूर्नामेंट से अपना नाम वापस ले लिया। तो ये हंड्रेड टूर्नामेंट को लेकर अपडेट दी हमने, आपको बताया कि कैसे दो खिलाड़ी बाहर है। इससे पहले भी लगातार कई ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी इस टूर्नामेंट से अपना नाम वापस ले चुके हैं। इसके बाद जो बात करेंगे वो करेंगे भुवनेश्वर कुमार को लेकर। भुवनेश्वर कुमार को लेकर पूर्व पाकिस्तानी कप्तान सलमान बट ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि भुवनेश्वर कुमार को इंडियन टीम को इंग्लैंड बुला लेना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से इंग्लैंड में कंडीशंस होगी भुवनेश्वर कुमार की बहुत ज़रूरत पड़ेगी टीम इंडिया को। भुवी एक स्विंग गेंदबाज हैं और वो जब स्विंग कराते हैं तो वो बल्लेबाजों को काफ़ी परेशान कर सकते हैं और अगर आप उनको देखें तो वो जेम्स एंडरसन की बराबरी के गेंदबाज हैं, तो इंडिया को कमी खलेगी। और हमने किस तरीके से देखा कि डब्ल्यूटीसी फाइनल में जो इंडियन बॉलर्स थे वो उस तरीके से स्विंग नहीं करा पाए, तो अगर भुवी टीम इंडिया का हिस्सा इंग्लैंड में रहेंगे तो भारतीय टीम के लिए अच्छा रहेगा। तो ये सलमान बट ने भुवनेश्वर कुमार को लेकर कहा कि देखिए उनको इंग्लैंड बुला लेना चाहिए, जिससे टीम इंडिया को फायदा हो सकता है। इसके बाद बात इंग्लैंड टीम की, जिनकी बल्लेबाजी को लेकर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। कई दिग्गज उनकी बल्लेबाजी पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि भारत के खिलाफ जो टेस्ट सीरीज होगी वहां इंग्लैंड की जो बल्लेबाजी है वो परेशान हो सकती है। भारतीय गेंदबाज उनका जो विकेट है वो निकाल सकते हैं आसानी से, क्योंकि भारतीय जो बॉलिंग लाइनअप है वो बड़ी शानदार है और इंग्लैंड की जो बल्लेबाजी है उसमें एक्सपीरियंस की कमी नजर आती है। इसको लेकर जब इंग्लैंड के पूर्व कप्तान एलिस्टर कुक ने कहा है कि देखिए जो इंग्लैंड की बल्लेबाजी है वो जाहिर तौर पर कमज़ोर है, क्योंकि अगर आप टॉप ऑर्डर और मिडिल ऑर्डर में देखें तो कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको सिर्फ 20 और 25 टेस्ट मैचों का अनुभव है, जबकि अगर आप एक अच्छी टीम के खिलाफ मुकाबला खेल रहे हैं और आपका अच्छा जो सीजन है, बड़ा सीजन है, तो उसमें आपका जो टॉप ऑर्डर से लेकर मिडिल ऑर्डर में कम से कम 50-60 मैचों का एक्सपीरियंस वाले खिलाड़ी होने चाहिए। तो इंग्लैंड की जो ये बल्लेबाजी है वो ज़रूर परेशान हो सकती है भारतीय गेंदबाजों के सामने, लेकिन इंग्लैंड के बल्लेबाजों को अच्छा मुकाबला करना होगा और अपना बेस्ट देना होगा। तो ये एलिस्टर कुक ने इंग्लैंड की बल्लेबाजी के ऊपर जो कंसर्न है वो जाहिर किया कि वहाँ पे एक्सपीरियंस की कमी है और भारतीय गेंदबाजों के सामने वो परेशान हो सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे एरोन फिंच की। एरोन फिंच ने वेस्टइंडीज दौरे पर रवाना होने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई मुद्दों पर बात की। इसमें उनसे एक सवाल पूछा गया जस्टिन लैंगर के बारे में। जस्टिन लैंगर के बारे में आप लोगों को हमने अपडेट दी थी पहले भी और आप लोग लगातार खबर देख भी रहे हैं कि ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों से उनके मतभेद की खबरें सामने आ रही थी। माना जा रहा था कि ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी खुश नहीं है जस्टिन लैंगर के कोचिंग से, तो उसको लेकर एरोन फिंच ने अब एक तरीके से एंड कर दिया। उन्होंने अपनी तरफ से डिबेट का कि देखिए, उन्होंने साफ कहा कि जस्टिन लैंगर से हमारे जो खिलाड़ी हैं ऑस्ट्रेलियाई उनको कोई परेशानी नहीं है और टीम के बीच जो माहौल है वो सब कुछ अच्छा है और बेहतरीन तरीके से वो कोचिंग दे रहे हैं, जो हम खिलाड़ियों को काफ़ी पसंद आता है। उन्होंने गोल्ड कोस्ट में जो कैंप हुआ उसके बारे में भी बताया कि देखिए इस कैंप में सब कुछ अच्छा रहा और कोई दिक्कत नहीं हुई और हमने कई सारी चीज़ें अनुभव की और हम उनको जाएंगे वेस्ट इंडीज़ दौरे पर और अपने अंदर लागू करना चाहेंगे और हम चाहेंगे कि बढ़िया क्रिकेट खेले आने वाले सीजन में। तो उन्होंने जस्टिन लैंगर के ऊपर बात की एरोन फिंच ने। उसके बाद बात करेंगे इंडियन टीम की जो श्रीलंका में है और श्रीलंका जाते ही वो क्वारंटीन थी तीन दिनों की, तो अब उनका जो तीन दिनों का क्वारंटीन है वो खत्म हो गया है और जो इंडियन टीम की एक फ़ोटो सामने आई जिसमें पूल में, स्विमिंग पूल में सा, जो सारे खिलाड़ी है वो मस्ती करते हुए दिखाई दे रहे हैं। युजवेंद्र चहल ने शेयर की थी वो फोटो और उसमें शिखर धवन थे और तमाम सारे खिलाड़ी थे। तो ये अच्छी चीज़ है कि जो मुंबई में उनका क्वारंटीन था, उसके बाद जो श्रीलंका में क्वारंटीन था, तो क्वारंटीन का वक्त खत्म हो गया है। अब जो भारतीय खिलाड़ी हैं मैदान पर उतरेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और तैयार होंगे सीरीज के लिए, क्योंकि 13 जुलाई से जो सीरीज शुरू हो रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है टीम इंडिया के खिलाड़ियों के लिए, क्योंकि इन यहाँ पे अच्छा प्रदर्शन कर वो अपनी दावेदारी ठोकना चाहेंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। तो ये हमने आपको बताया कि जो क्वारंटीन है वो खत्म हो गया। अब बात करेंगे ICC की, जिन्होंने दो यूएई के खिलाड़ियों पर आठ साल का बैन लगा दिया है और इसमें जो नाम शामिल है खिलाड़ियों का वो है आमिर हयात और अशफाक अहमद। तो ये अशफाक अहमद और आमिर हयात जो दो खिलाड़ी थे यूएई के, वो T twenty world cup qualifying के मैच फिक्स करने की फिराक में थे और भारतीय सट्टेबाज के साथ संपर्क, और इस चीज़ का पता ICC के एंटी करप्शन यूनिट को लग गया, जिसके बाद ICC ने कड़ा फैसला लेते हुए इन दो खिलाड़ियों को आठ साल के लिए बैन कर दिया।
तो ये ICC की हमने आपको जानकारी दी कि किस तरीके से दो खिलाड़ियों को क्यों बैन किया गया है और उसके बारे बात उसके बाद बात करेंगे Rishabh Pant की। Rishabh Pant को लेकर टिम साउदी ने एक बड़ा बयान दिया है। टिम साउदी ने डब्ल्यूटीसी फाइनल का वो मुकाबला याद करते हुए बताया कि जब मुझसे Rishabh Pant का कैच छूट गया था तो मैं बहुत टेंशन में आ गया था, क्योंकि ख़राब लगता है उस दौरान, क्योंकि आप आपको लगता है कि आप जो अपने बाकी खिलाड़ी हैं उनको प्रदर्शन को जाया कर रहे हैं और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, क्योंकि Rishabh Pant ऐसे खिलाड़ी थे जो पाँच छः ओवर में ही अगर वो चल जाएं तो वो मैच का पासा पलट सकते हैं। और Rishabh Pant को लेकर हर कोई सोच रहा था कि यार इस खिलाड़ी के पास ऐसी काबिलियत है कि इसका कैच अगर आपने छोड़ दिया तो वो आने वाले टाइम में मैच जो पूरी तरीके से बदल देगा। तो Rishabh Pant को लेकर उन्होंने कहा कि जो वो कैच छूटा मुझे मेरे दिमाग में लगातार चलता रहा और उसके बाद जब Rishabh Pant आउट हो गए तो मैंने राहत की सांस ली। तो ये टिम साउदी ने बताया Rishabh Pant को लेकर कि किस तरीके से Rishabh Pant का खौफ था उस मैच में न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों में। हालांकि Rishabh Pant आउट हो गए और भारतीय टीम ये मुकाबला हार गई। तो ये हमने आपको आज morning update में मैं सारी खबरें बताई और खेल के मैदान से जुड़ी हुई। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और साथ ही आप हमारे चैनल स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।